Hello everyone, Ning ji yuan Zheng को भिगा देता है तो इस वजह से जेंग को गुस्सा आ जाता है। जी जेंग को मिरर में से देखकर मुस्कुरा रहा होता है। फिर जेंग पीछे से गुस्से में चिल्लाती है, निंग जी युआन मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मेरे बदले का इंतज़ार करना। तभी उसे ये रियलाइज़ होता है कि वो 10 मिनट से भी ज़्यादा देर से टैक्सी का इंतज़ार कर रही है, लेकिन अभी तक कोई टैक्सी यहाँ पर गुजरी नहीं है। तभी उसके पास जी आकर अपनी कार रोक देता है। उसे देखकर जेंग शॉक हो जाती है। जी अंदर से बोलता है, क्या तुम मेरी कार ले जाना चाहोगी? जेंग कहती है, क्या मैंने कुछ गलत सुना? जी कहता है, तुम डर रही हो ना कि कहीं मैं तुम्हें किडनैप ना कर लूँ, तुम्हारी बॉडी के कितने पैसे मिलेंगे? तो जेंग कहती है, मैं इतनी तो कीमती नहीं हूँ, लेकिन मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि तुम इतने दयालु भी हो सकते हो। जी मुस्कुरा कर कहता है, यहाँ पर टैक्सी लेना बहुत मुश्किल है, मैं 3 तक गिनूंगा, अगर तुम कार में नहीं आई तो मैं चला जाऊंगा। 1, लेकिन जेंग नहीं हिलती है। 2, 3, और जेंग उसकी कार में बैठ जाती है और कहती है, मैं तुम्हारे साथ चलूँगी। फिर उसे पैसे देकर बोलती है, मैं हॉस्पिटल जाना चाहती हूँ, ये इस कार के पैसे। तो जी उन पैसों को छीन लेता है और कहता है thank you. तो जेन सोचती है, मैंने सोचा नहीं था कि ये पैसे ले लेगा। जी पूछता है, क्या हुआ, क्या मुझे इन पैसों को नहीं लेना चाहिए था? जेंग कहती है, ऐसा नहीं है, इन पैसों से मेरा फ़ायदा ही होता है और तुम उन पैसों से एडिशनल टिकट्स खरीद सकते हो। फिर जी कार को दूसरे रास्ते पर ले जाता है। तो जेंग कहती है, तुम गलत रास्ते पर जा रहे हो, ये रास्ता हॉस्पिटल तक नहीं जाता है। जी कहता है, तुम्हारे पैसों से हॉस्पिटल तक नहीं जाया जा सकता, तुम टेंशन मत लो, सही जगह आने पर मैं कार रोक दूंगा। तो जेंग जी को गुस्से में कहती है, निंग जी युआन, और मन में सोचती है, ये इंसान तो कैमेलियन से भी जल्दी अपना कलर चेंज कर लेता है। तभी उसे एक आइडिया आता है और वो कहती है, मिस्टर निंग, मुया अभी सोई हुई है, फिर जब वो उठ जाएगी तो मुझे देखना चाहेगी और मुझे देखे बिना वो खाना भी नहीं खाएगी, और आप मुझे टाइम पर नहीं पहुंचाओगे तो आगे तो आपको पता ही होगा कि क्या हो सकता है, तो क्या आप मुया को ऐसे ही रोते रहने दोगे? ये सुनकर जी ब्रेक मार देता है और जेंग की ओर देखता है। तभी जेंग मोबाइल में टाइम दिखाकर कहती है, चलो जल्दी करो, अगर तुम मुया को रोती हुई देखना नहीं चाहते हो तो फटाफट मुझे हॉस्पिटल पहुंचा दो। तो जी को मुया रोती है ऐसा ख्याल आता है और ये सोचकर तो उसकी हवा ही टाइट हो जाती है। और उसके बाद तो वो कार को स्पीड में करके रास्ते में बिना किसी स्टॉप पर रुके जेंग को सीधा हॉस्पिटल पहुंचा देता है। जेंग कहती है thanks. उसके बाद जेंग के घर का सीन दिखाया जाता है। अंदर से आवाज़ आती है, सूजी चलो ब्रेकफास्ट करते हैं। तो सूजी कहता है, मेरा टिफ़िन पैक कर दो, मैं रास्ते में खा लूँगा। तभी वहाँ पर उसकी मॉम हाथ में टिफ़िन लिए और चेहरे पर फेक स्माइल रख कर आती है और कहती है, क्या तुम जेंग साओ से किसी कांटेक्ट में हो?
दोस्तों, ये सूजी की मॉम है और जेंग शाओ की स्टेप मदर और उसका नाम लिंग होंग यूई है। वो कहती है, तुम्हें पता है वो कहाँ पर है? सूजी टिफ़िन लेते हुए कहता है, क्या बात है? लिंग होंग कहती है, कल मेरी फ्रेंड यहाँ पर आई थी, वो जेंग शाओ के बारे में पूछ रही थी, वो एक अच्छी फैमिली के साथ उसे मिलाना चाहती थी। सूजी कहता है, जेंग शाओ एक जिद्दी लड़की है, वो इतनी इजीली स्ट्रेंजर से शादी करने के लिए नहीं मानेंगी। लिंग होंग कहती है, लेकिन मैं मना नहीं करूँगी, जो लड़का उसके साथ शादी करना चाहता है वो बहुत अच्छा लड़का है, निंग कॉरपोरेशन का प्रेसिडेंट। तो सूजी शॉक हो जाता है और कहता है, क्या निंग जी युआन? सीन शिफ्ट होता है, जेंग हॉस्पिटल में से बाहर आती है और जी कार में बैठे हुए उसका इंतज़ार कर रहा होता है। जेंग कार में बैठ जाती है और कहती है, मिस्टर निंग, क्या आप मुझे घर पहुंचा दोगे? और जी गुस्सा करता है, फिर कार को स्टार्ट कर देता है। तभी जेंग का फ़ोन रिंग करता है, वो सूजी का फ़ोन होता है। जेंग बोलती है, हेलो मिस्टर यी, आज तुमने मुझे इतनी जल्दी फ़ोन क्यों किया? तुमने ब्रेकफास्ट किया क्या? तो सूजी सामने से पूछता है, तुमने कुछ खाया क्या? जेंग कहती है, let me guess, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद तुम किंग के पास हॉस्पिटल जा रहे हो उसे ब्रेकफास्ट देने के लिए, राइट? अनफॉर्चुनेटली मैं भी उसके लिए ब्रेकफास्ट लेकर वहीं जा रही हूँ। मुझे डर है कि वो तुम्हारा स्वीट ब्रेकफास्ट खाने के लिए इनकार ना कर दे। सूजी सामने से कहता है, तुम भी ना, वो सब छोड़ो, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। जेंग कहती है, हाँ बोलो। सूजी कहता है, मेरी मॉम वो ना तुम्हारे लिए शादी अरेंज करना चाहती है। जेंग कहती है, ओह, शादी मेरी ज़िंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उन्होंने ये सब कब तय किया? फिर सूजी कहता है, जेंग शाओ, मैं तुम्हें बाद में कॉल करता हूँ। जेंग उसे कहती है, उन्होंने कौन से आदमी के साथ मेरी शादी करवाने का सोचा है? क्या उस आदमी की पहले शादी हो चुकी है? और जी आगे से मिरर में से जेंग को देखे जा रहा था। तभी सूजी कहता है, निंग जियुआन, और ये नाम सुनकर जेंग के तो होश ही उड़ जाते हैं। और इसी के साथ ये चैप्टर होता है यहीं पर ही ख़त्म। So that's it for today and thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।